दोस्तों, ये दूसरा पार्ट है Administrative Law का। इसका मैंने पहला पार्ट बना दिया है, अगर आपने उसको नहीं देखा तो देख लीजिए। उसमें हमारा ये चल रहा था सीरीज़ कि हम इसको पूरा कंप्लीट करेंगे, तो वो बड़ा वीडियो हो गया था, इसलिए मैंने कहा कि इसे दो तीन भाग में पूरा कंप्लीट करेंगे Administrative Law को। तो दोस्तों, यह इसका सेकेंड पार्ट है, आप उसको फर्स्ट पार्ट को देख सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। फर्स्ट पार्ट डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा या प्लेलिस्ट में आप जाकर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आता है हमारा सर्वोच्च एवं अधीनस्थ विधान क्या है, सुप्रीम एंड सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन। इसको जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन सुप्रीम होता है और कौन इसके अधीनस्थ होता है। दोस्तों, बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में, जब बीसवीं शताब्दी का प्रारंभ हुआ तो औद्योगिकरण के फलस्वरूप राज्य ने लोक कल्याण तथा विकास के हित में कल्याणकारी राज्य का स्वरूप अपनाया। राज्य ने अपना स्वरूप कल्याणकारी कर लिया कि हम सबके हितों का ध्यान रखेंगे, जन कल्याण में अपना काम करेंगे, औद्योगिकरण करेंगे, उद्योगों का निर्माण करेंगे। दोस्तों, इसके अंतर्गत राज्य ने उन क्षेत्रों में प्रवेश किया जो अब तक निजी क्षेत्रों के लिए आरक्षित थे। पहले क्या था, बीसवीं शताब्दी के पहले कई चीज़ें आदमी के निजी थी। उसके बाद राज्य ने उस पर भी अपना ध्यान दिया कि सबको अच्छे तरीके से मिले, सबका कल्याण हो और सबके हितों में कार्य हो। जैसे कि उद्योग, परिवहन, खाद्य आपूर्ति, शिक्षा तथा अन्य लोक उपयोगी क्षेत्रों में राज्य का हस्तक्षेप हो गया। उद्योग में हो गया, परिवहन में हो गया, अरे मोटर गाड़ी ये सब होते हैं, खाद्य आपूर्ति हो गई और शिक्षा के विषय में राज्य का हस्तक्षेप हो गया कि अब राज्य इसमें नीति बनाएगी, राज्य इसके बारे में जो सोचेगा लागू होगा राज्य में, ठीक है। उसके बाद अब राज्य की विधायिका द्वारा सभी विषयों पर तथा सभी क्षेत्रों में विधि निर्माण का कार्य संभव नहीं रह पाया। मतलब राज्य ने सोचा तो सबके लिए काम करना, लेकिन सब में नहीं हो पा रहा था। इसलिए समय अभाव, मतलब समय अभाव, समय की कमी के कारण विशेषज्ञता जो उनके राज्य के विशेषज्ञ थे तथा तत्कालीन या आपात निर्णय की आवश्यकता के कारण अब यह समझा जाने लगा कि विधायिका एक अधिनियम द्वारा कार्यपालिका को विधायी शक्तियां प्रत्यायोजित करे। मतलब जो विधायिका है हमारी, वो कार्यपालिका को, एग्जीक्यूटिव को, कार्यपालिका को काफ़ी शक्तियाँ प्रत्यायोजित कर दे, दे दे उनको कि वो भी उसमें काम कर सके और सब, सब मैनेज हो सके, ठीक है। तथा इस अधिनियम द्वारा विधायिका एक सीमा रेखा तय करे जिसके अंतर्गत इस प्रत्यायोजित शक्ति का प्रयोग कार्यपालिका प्रशासन को करना है। मतलब विधायिका ये भी तय करेगी कि आपकी इतनी सीमा है, यहाँ तक आप काम कर सकते हैं। जो हमारी कार्यपालिका है, प्रशासन है, उसको एक सीमा निर्धारित करें कि आप यहाँ तक, इतनी आपकी शक्ति है, आप यहाँ तक काम कर सकते हैं। विधायिका इस अधिनियम में उन विषयों तथा दिशा निर्देश का उल्लेख करें जिसके अंतर्गत उक्त प्रत्यायोजित शक्ति की सीमाओं में रहते हुए प्रशासन नियमों तथा उपनियमों का निर्माण करे। विधायिका ये भी निर्धारित करे कि आपको इन शक्तियों के अंदर रहते हुए नियम बनाने हैं, उपनियम बनाने हैं, उसकी भी निर्धारिता विधायिका करे। किसके लिए? प्रत्यायोजित शक्ति के लिए प्रशासन को नियम बनाने और उसके उपनियम का निर्माण करने के लिए भी शक्ति प्रदान करे और उनकी एक दिशा निर्देश करे। आपका जो नियम होगा इस दिशा में बनना चाहिए, सब कुछ विधायिका निर्धारित करे। दोस्तों, इस अधिनियम के अंतर्गत विधायिका द्वारा नियम तथा उपनियमों का निर्माण करने के लिए प्रशासन द्वारा दी जाने वाली प्रक्रियाओं को प्रत्यायोजन की संज्ञा दी जाती है। तो ये जो विधायिका देती है द्वारा नियम उपनियम बनाने का निर्माण करने की शक्ति देती है, इस प्रक्रिया को, देने की प्रक्रिया को प्रत्यायोजन की संज्ञा दी जाती है। किसकी संज्ञा दी जाती है? प्रत्यायोजन की। जो विधायिका अपनी शक्ति ट्रांसफ़र करता है प्रशासन को नियम और उपनियम बनाने के लिए, उस, इस प्रक्रिया को प्रत्यायोजन की संज्ञा दी जाती है। ठीक दोस्तों, इस प्रकार प्रत्यायोजन वह प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत एक निकाय दूसरे निकाय को कुछ करने की शक्ति का अधिकार प्रदान करता है तथा प्रत्यायोजित विधायन प्रत्यायोजन का परिणाम है। इसका पहले हमारा टॉपिक था, उसमें हम देख चुके हैं। प्रत्यायोजित विधान के अंतर्गत वे सभी नियम तथा उपनियम आते हैं जो प्रत्यायोजन की शक्ति के अंतर्गत निर्मित किए गए हैं। आज विधि का बड़ा भाग विधानमंडल के बाहर सरकार के विभागीय कक्षों में बनाया जाता है। मतलब आजकल जो विधि का निर्माण बाहर की शक्ति द्वारा बनाया जाता है। आज संक्षेप में कहा जाए तो यह कहा जा सकता है कि विधानमंडल जो विधि बनाता है उसको विधान कहा जाता है तथा ऐसे नियम तथा उपनियम को विधानमंडल द्वारा निर्मित विधि के अंतर्गत प्रदत्त शक्ति के अंतर्गत बनाए जाते हैं, उन्हें प्रत्यायोजित विधान कहा जाता है, डेलीगेटेड लेजिस्लेचर। जो विधानमंडल बनाता है उसे विधान कहते हैं, कहा जाता है। तथा ऐसे नियम और उपनियम को विधानमंडल द्वारा निर्मित विधि के अंतर्गत रहते हुए जिसको शक्ति मिली हुई है, अगर वो नियम बनाते हैं या उपनियम बनाते हैं उसे प्रत्यायोजित विधान कहते हैं, डेलीगेटेड लेजिस्लेचर कहा जाता है। विधानमंडल द्वारा पारित विधि में सिर्फ विषय वस्तु संबंधी सिद्धांत तथा नीतियाँ निर्धारित कर दी जाती हैं। आपके ये विषय वस्तु होंगी, इस विषय पर आप नियम बना सकते हैं, आपकी ये नीतियाँ होनी चाहिए, ये केवल निर्धारित की जाती है तथा इसके अंतर्गत नियम बनाने की शक्ति सरकार, प्रशासन या उसके किसी अभिकरण को सौंप दी जाती है। विधानमंडल द्वारा प्रत्यायोजित शक्ति के अधीन प्रशासन जो विधि बनाता है, जो विधानमंडल द्वारा प्रत्यायोजित शक्ति दी जाती है उसको प्रशासन जो विधि बनाता है उसे प्रत्यायोजित विधायन कहते हैं। उसके साथ साथ अधीनस्थ विधायन भी कहते हैं, ये सबॉर्डिनेट लेजिस्लेचर भी कहा जाता है, उसे ही बोलते हैं प्रत्यायोजित विधायन को, अधीनस्थ विधायन। आप समझ गए होंगे।
और शक्ति कौन देता है? विधानमंडल जिस शक्ति देता है। किसको देता है? प्रशासन को, विधि बनाने के लिए। ठीक है, आप समझ गए होंगे। उसके आगे दोस्तों इसे सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन कहते हैं। दोस्तों प्रत्यायोजित विधायन शब्द को प्रशासी विधि में दो अर्थ में प्रयुक्त किया जाता है। जो प्रत्यायोजित विधायन है इसे प्रशासी विधि में दो अर्थों में प्रयुक्त किया जाता है। प्रथम अर्थ में प्रधान विधायन विधि के अंतर्गत प्रशासन द्वारा नियम उपनियम निर्माण की प्रक्रिया सर्वोच्च विधान कहलाती है। जो नियम बनाते हैं, उपनियम का निर्माण करते हैं, उन्हें सर्वोच्च विधान कहते हैं। जबकि दूसरे अर्थ में दी गई प्रत्यायोजित विधान की प्रक्रिया के अंतर्गत निर्मित नियम, परिनियम तथा विनियम को अधीनस्थ या प्रत्यायोजित विधान की संज्ञा दी गई है। पहले जो नियम और उपनियम बनाते हैं उन्हें सर्वोच्च विधान कहते हैं, और इन्हीं के ही अर्थों में दी गई विधान की प्रक्रिया, जो प्रक्रिया होती है, जो कार्य करने की प्रक्रिया होती है, निर्मित नियम, परिनियम, विनियम को अधीनस्थ विधान की संज्ञा दी गई है। होता तो उसी से है, ठीक है, वो सर्वोच्च कहा जाता है जो नियम उपनियम बनाते हैं और उनके शक्ति द्वारा प्रक्रिया करते हैं, निर्मित नियम बनाते हैं, उन्हें अधीनस्थ बोलते हैं। विधान की संज्ञा दी गई है, आप समझ गए होंगे। दोस्तों उदाहरण के रूप में आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955, भारत सुरक्षा अधिनियम संसद द्वारा पारित प्रधान विधायन है तथा इस लघु तथा संक्षिप्त विधायन के अंतर्गत प्राप्त शक्ति के अंतर्गत प्रशासन द्वारा नियम, उपनियम, परिनियम, निर्देश, अधिसूचना तथा प्रथम निर्माण की प्रक्रिया प्रत्यायोजित विधान कहलाती है। वैसे जो हमारा वस्तु अधिनियम है, भारत सुरक्षा अधिनियम, संसद द्वारा पारित किया गया है और इसकी जो अंतर्गत शक्ति दी गई है, किसको दी गई है? प्रशासन को। प्रशासन इसमें नियम भी बनाता है, उपनियम बनाता है, परिनियम बनाता है, ठीक है, निर्देश भी देता है। प्रथम निर्माण की प्रक्रिया प्रत्यायोजित विधान कहलाती है तथा एक अर्थ में उस प्रक्रिया का उत्पाद भी प्रत्यायोजित विधान कहलाता है। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे हमारा सर्वोच्च एवं अधीनस्थ विधान के बारे में, ठीक है। एक बार और समझ लेते हैं सर्वोच्च और अधीनस्थ विधान। जो प्रत्यायोजित विधान शब्द है उसे दो अर्थों में प्रयोग किया जाता है प्रशासीय विधि में। पहला है कि प्रधान विधायन विधि के अंतर्गत प्रशासन द्वारा नियम बनाना, उपनियम निर्माण की प्रक्रिया, जो नियम और उपनियम बनाने के निर्माण की प्रक्रिया को सर्वोच्च विधान कहते हैं। जबकि दूसरे अर्थ में दी गई प्रत्यायोजित विधान की प्रक्रिया के अंतर्गत, जो प्रत्यायोजित विधान की प्रक्रिया के अंतर्गत नियम, परिनियम तथा विनियम बनाते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं? अधीनस्थ प्रत्यायोजित विधान की संज्ञा दी गई है। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे। इसके बाद समझते हैं प्रत्यायोजित विधायन पर न्यायिक नियंत्रण का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। Discuss in brief the judicial control on the delegated legislation. क्या डेलीगेटेड लेजिस्लेशन पर जुडिशियल कंट्रोल है? हाँ है। इस पर कैसा कंट्रोल है इसको समझते हैं दोस्तों। दोस्तों देखो, देश में कोई भी कुछ भी नियम बनाए, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ कोई नहीं नियम बना सकता, और कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ अगर नियम बनाएगा, जो हमारी जुडिशरी है उसको रोकेगा, उसको मना करेगा। दोस्तों, संविधान से बढ़ के आगे कोई बना नहीं सकता नियम। इसमें जो प्रत्यायोजित विधायन है, इसमें न्यायिक नियंत्रण है। आइए समझते हैं कैसे। प्रत्यायोजित विधायन उच्चतम तथा उच्च न्यायालय की न्यायिक पुनर्विलोकन की पहुंच से बाहर नहीं जा सकता। न्यायिक पुनर्विलोकन क्या होता है? अगर कोई आप नियम बनाते हैं उस पर सुप्रीम कोर्ट या उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय उस पर जांच कर सकती है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ तो नहीं है, ये संविधान के उसमें है कि नहीं है। अगर है तो ठीक है, अगर उसके बाहर है तो इसको मना कर सकती है, रोक लगा सकती है। भारत में प्रत्यायोजित विधायन पर न्यायपालिका प्रभावी नियंत्रण रखती है। जो भारत के प्रत्यायोजित विधान है उसमें न्यायपालिका नियंत्रण रखती है, प्रभावी नियंत्रण। प्रत्यायोजित विधान की वैधता की जांच न्यायपालिका कई आधार पर कर सकती है। जो प्रत्यायोजित विधान है उस पर न्यायपालिका जांच कर सकती है कई आधार पर। यह आधार इंग्लैंड की अपेक्षा भारत में अधिक विस्तृत है। प्रत्यायोजित विधान की वैधता की जांच करने का अधिकार उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय को है। उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालय इस बात की जांच कर सकते हैं कि क्या प्रत्यायोजित विधान शक्ति परस्तात या अधिकारातीत, जिसे अल्ट्रा वायरस तो नहीं है, जो नियम के खिलाफ तो नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन के बाहर तो नहीं है, किसी राइट को उल्लंघन तो नहीं कर रही। परस्तात या अधिकारातीत सिद्धांत के अंतर्गत न्यायालय निम्न जांच कर सकते हैं। कौन जांच कर सकते हैं, कौन सी जांच कर सकते हैं? क्या प्रत्यायोजन को सामर्थ्य शक्ति प्रदान करने वाला अधिनियम, जिसे प्रमुख अधिनियम पेरेंट लॉ कहा जाता है, संवैधानिक है कि नहीं है? जो उसका शक्ति उसको प्रदान कर रहा है प्रमुख अधिनियम बनाने के लिए, वो कॉन्स्टिट्यूशनल है कि नहीं, संवैधानिक है कि नहीं, असंवैधानिक तो नहीं है, ये जांचेगी। क्या प्रमुख अधिनियम के अंतर्गत निर्मित प्रत्यायोजित विधान संविधान के अनुरूप है कि नहीं, अर्थात संविधान के प्रावधानों के अनुरूप है, बाहर तो नहीं है, प्रावधानों में मैच करता है कि नहीं करता, ये भी जांच करेगी। क्या प्रत्यायोजित विधान या अधीनस्थ विधान शक्ति प्रदायी इनेबलिंग अधिनियम के प्रावधानों के अनुरूप है? जो शक्ति उन्होंने बनाई गई है, जिसको दी गई, उसके अनुरूप तो नहीं है, उसी के रूप में है कि नहीं, ये भी चेक करेगी। ठीक है, तो जो हमारा प्रत्यायोजित विधान है उसमें न्यायिक नियंत्रण है।
और होना भी चाहिए क्योंकि ये जन कल्याण के लिए बनाए जाते हैं प्रशासन, और ये ऐसे नियम ना बना दें क्योंकि उनको नियम बनाने की शक्ति दी गई है, तो अब ऐसे नियम ना बना दें कि जो जनता के खिलाफ हो। और अगर दोस्तों अगर दोस्तों आपको Telegram में ज्वाइन होना है तो आप Telegram डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसमें आपको नोट्स मिल जाएंगे और इस पीडीएफ मिल जाएगी, वो ज्वाइन हो सकते हैं। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन रहता है तो हमें कमेंट करके बता दीजिए। इसके बाद आता है एक सशर्त विधायन क्या है, समझाइए। What is the conditional legislation. दोस्तों कंडीशनल लेजिस्लेशन क्या है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है, आइए समझते हैं। दोस्तों विधान मंडल ऐसे कानून पास करता है जिसमें वे कार्यकारिणी के ऊपर यह करने की बात छोड़ देते हैं कि वह पारित अधिनियमों का अब क्रियान्वयन करेंगे। जो विधानमंडल पारित करता है कानून, कार्यकारिणी जो हमारे एडमिनिस्ट्रेशन होते हैं उनके ऊपर छोड़ देते हैं कि आप इस पर अब कार्य करिए। इस प्रकार के विधान को सशर्त विधान कहते हैं। इसमें अधिनियमों का लागू किया जाना उसका क्षेत्रीय विस्तार पर ऐसी तिथि से प्रारंभ होने की बात कार्यकारिणी तय करेगी जो वह इस अधिनियम की अधिसूचना जारी करके निश्चित करेगी। मतलब जो उन्होंने कानून पास कर दिया है उसको क्षेत्र में विस्तार कौन करेगा, जो हमारी कार्यकारिणी है, जो प्रशासन है, और एक ऐसी तिथि से करेंगे और उसको तिथि की अधिसूचना सबको जारी करेंगे कि इस तिथि से यह कानून लागू हो चुका है। ठीक है, कौन करेगा, कार्यकारिणी। ठीक है, वह इस आशय की अधिसूचना जारी करके निश्चित करेंगे कि इसके समय तथा स्थान के अथवा दोनों के संबंध में लागू किए जाने की बात कुछ शर्तों के पूरा न होने पर निर्भर करेगी। शर्तों का उल्लेख विधानमंडल द्वारा अधिनियम में कर दिया जाता है, किंतु यह विधानमंडल के विवेक पर निर्भर करता है कि तय करे कि अधिनियम में अनुध्यात शर्त पूरी हो गई है अथवा नहीं, अथवा अनुध्यात समीचीनता जिसकी पूर्ति पर अधिनियमित का लागू किया जाना निर्भर करता है, अथवा दोनों के संबंध में लागू किए जाने की बात कुछ शर्तों के पूरा न होने पर निर्भर करती है। शर्तों का उल्लेख विधानमंडल द्वारा अधिनियम में कर दिया जाता है, किंतु यह विधानमंडल के विवेक पर निर्भर करता है कि तय करे कि अधिनियम के अनुध्यात शर्त पूरी हो गई है अथवा नहीं, अथवा अनुध्यात समीचीनता जिसकी पूर्ति पर अधिनियमित विधि का लागू किए जाना शर्तों के पूरा होने पर निर्भर करता है। प्रायः अधिनियम के लागू किए जाने की तिथि का निश्चित सरकार के विवेक पर पूरी तौर से छोड़ दिया जाता है तथा यह स्पष्ट रूप से लिख दिया जाता है कि यह ऐसी तिथि से लागू की जाएगी जैसे कि केंद्र सरकार सूचना द्वारा निश्चित करे। जब कोई भी कानून बनता है तो उसमें केंद्र सरकार ही अधिसूचना द्वारा निश्चित करती है किस दिन से यह लागू होगा। दिया किसको जाता है, इसके ऊपर बात छोड़ी जाती है कार्यकारिणी के ऊपर।
ठीक है, तो आप समझ गए होंगे सशर्त विधायन क्या है। उसके बाद एक टॉपिक आता है प्रशासनिक न्यायाधिकरण से आप क्या समझते हैं, what do you understand by administrative tribunal. दोस्तों कई ऐसे विषय होते हैं जिनका निपटारा साधारण न्यायालय द्वारा नहीं किया जा सकता। यदि विवाद प्रशासन तथा साधारण व्यक्ति के मध्य होता है तो उसका निर्णय प्रशासन द्वारा किया जाता है। इसी को प्रशासनिक न्याय निर्णयन एडमिनिस्ट्रेटिव एडजुडिकेशन की संज्ञा दी जाती है तथा इस कार्य को करने वाले निकाय या अधिकरण को प्रशासनिक न्यायाधिकरण एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल कहा जाता है। दोस्तों कई छोटे-छोटे विषय होते हैं जिनका निपटारा साधारण न्यायालय द्वारा नहीं किया जाता। कौन करता है उसमें? प्रशासन। जैसे कि कभी विवाद प्रशासन तथा साधारण व्यक्ति के मध्य हो जाता है, इसका निर्णय कौन करता है? प्रशासनिक न्याय निर्णयन है, वो उनमें निकाय होता है, वही इसमें न्यायाधिकरण करते हैं, इनका न्याय करते हैं, इनमें बात रखते हैं और निपटारा करते हैं, जिनका निपटारा साधारण न्यायालय द्वारा नहीं किया जा सकता। कई ऐसे विषय होते हैं तो उसमें वो कौन करता है? एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स उन्हें कहा जाता है। जो हमारे प्रशासन कई ऐसे निर्णय हैं या न्याय दिला देते हैं, इसे कभी साधारण व्यक्ति और किसी प्रशासन के उससे बवाल हो गया या कोई ऐसा विषय है उनके मध्य में विवाद हो गया तो प्रशासनिक न्यायाधिकरण ही उनमें निपटारा कर देता है। ठीक है, तो उसे प्रशासनिक न्यायाधिकरण कहते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल्स, आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट है प्रशासनिक विवेक का न्याय पुनर्विलोकन। प्रशासनिक विवेक का न्यायिक पुनर्विलोकन क्या है? Judicial review of administrative discretion. दोस्तों प्रशासनिक अधिकारियों के विवेकाधिकार प्रयोग में न्यायपालिका को हस्तक्षेप करने का अधिकार प्राप्त है। जो प्रशासनिक अधिकारी हैं उनके विवेकाधिकार में न्यायपालिका का हस्तक्षेप करने का अधिकार होता है, जो हम लोगों ने पहले पढ़ा है। न्यायपालिका का यह नियंत्रण अधिकार न्यायिक पुनर्विलोकन कर, न्यायालय का यह नियंत्रण होता है, नियंत्रण का अधिकार होता है, उसे न्यायिक पुनर्विलोकन कहते हैं। दोस्तों न्यायिक निर्णयों में, में ऐसे अनेक सिद्धांत प्रतिपादित किए जा चुके हैं जिनके आधार पर प्रशासनिक अधिकारियों के विवेकाधिकार के प्रयोग में हस्तक्षेप किया जा सकता है। दो मुख्य शीर्षक हैं, कौन-कौन से? जहां विवेक का प्रयोग अपने प्राधिकार के अधिक में किया गया हो, अर्थात विवेकाधिकार का प्रयोग शक्ति से परिप्रयोग, मतलब कोई अधिकारी है उसको अपने अधिकार में अपनी शक्ति का प्रयोग किया हो, उसने अपने अधिकार में ज़्यादा उसने प्रयोग किया हो, वहाँ पर किया जा सकता है, न्यायालय अपना हस्तक्षेप कर सकती है। जहाँ विवेक का दुरुपयोग किया गया हो तथा उसका गलत प्रयोग किया गया हो, जहाँ किसी अधिकारी या प्रशासनिक अधिकारी द्वारा अपना विवेक का दुरुपयोग किया जा रहा हो, अपनी शक्ति का दुरुपयोग किया जा रहा हो और कोई गलत काम कर रहे हैं, वहाँ पर भी न्यायालय अपना हस्तक्षेप कर सकती है।
दोस्तों, जब प्रशासनिक अधिकारी दिए गए विवेकाधिकार का प्रयोग स्वयं नहीं करता बल्कि अपने अधीनस्थ अधिकारियों को सौंप देता है तो उस अधिकार का प्रयोग शक्ति से परिपेय हो जाता है। तो दोस्तों, ये प्रशासनिक विवेक का न्यायिक पुनर्विलोकन है जो न्यायालय कर सकती है। अगर वो कोई गलत काम कर रहे हैं तो न्यायालय उसमें रोक लगाकर उसका न्यायिक पुनर्विलोकन कर सकती है। कोई नियम बना रहे हैं उसका न्यायिक पुनर्विलोकन कर सकती है कि आप ये सही करिए, आप ये गलत कर रहे हैं, ठीक है, तो न्यायालय उसमें हस्तक्षेप कर सकती है। तो दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक था। आगे जो एडमिनिस्ट्रेटिव के टॉपिक है नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो गया है, इसलिए नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे और आप उसको भी देखिएगा। पहला पार्ट हमने नहीं देखा तो उसको भी देख लीजिए, सेकंड पार्ट है, थर्ड पार्ट लाएंगे और पूरे एडमिनिस्ट्रेटिव को कंप्लीट करेंगे। Thank you so much, जय हिंद।